एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज हम मास्टर वीडियो का पार्ट थ्री देखेंगे। इसके पहले पार्ट टू अपलोड कर चुके हैं फ्रेंड्स, अगर वो नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख लें। ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो भी प्रश्न है फ्रेंड्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के हर एक प्रश्न को आप देखें, वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें फ्रेंड्स। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें। चलिए फ्रेंड्स फटाफट देख लेते हैं। इस वीडियो का आपका पहला प्रश्न है कि नटराज की मूर्ति, ठीक है, नटराज की मूर्ति है जो किस वंश की है, यानी किस वंश से संबंधित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पहला का जो सही आंसर है गेस कीजिए, इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा, चोल वंश से है। ठीक है फ्रेंड्स, किस वंश की है, चोल वंश की है। प्रश्न नंबर दो देखिए, प्रश्न नंबर दो भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी राजा था, आपका सही इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, राजेंद्र प्रथम था। कौन था? राजा राजेंद्र प्रथम। चलिए प्रश्न नंबर देखिए तीन को देखते हैं फ्रेंड्स। प्रश्न नंबर तीन आपके सामने है कि दिल्ली सल्तनत में इनाम भूमि किसे दिया जाता था? ए में है विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को, बी में है पैतृक राजस्व संग्राहक को, सी में है कुलीन को और डी में मनसबदार को। ठीक है फ्रेंड्स, तो दिल्ली सल्तनत में इनाम भूमि किसे दिया जाता था? तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा ए हो जाएगा। ठीक है, विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को दिया जाता था। चलिए प्रश्न नंबर चार देखिए, प्रश्न नंबर चार भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, बिहार से संबंधित है कि बिहार में सोमेश्वर की पहाड़ी किस जिले में स्थित है? गेस कीजिए, भागलपुर, गया, रोहतास, चंपारण। तो देखिए प्रश्न नंबर चार का जो सही आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, कहाँ है? चंपारण में। ठीक है, इससे संबंधित नोट्स में देख लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा है पश्चिम चंपारण में सोमेश्वर की पहाड़ी है। ठीक है फ्रेंड्स, जो सोमेश्वर की पहाड़ी जो कौन, कौन सा डिस्ट्रिक्ट में, तो पश्चिम चंपारण में पड़ता है। सोमेश्वर श्रेणी बिहार की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी, ये भी याद रखिए, बिहार के सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है जो सोमेश्वर की श्रेणी है, जिसकी ऊंचाई आठ सौ चौहत्तर से आठ सौ अस्सी मीटर है। ठीक है फ्रेंड्स, कहीं आठ सौ चौहत्तर दिया रहता है, कभी आठ सौ अस्सी। ठीक है, तो ये इसकी ऊंचाई है। चलिए प्रश्न नंबर पाँच को देखिए। प्रश्न नंबर पाँच क्या है कि निम्नलिखित झीलों में से कौन सी बिहार में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट है, गेस कीजिए। अनुपम झील, सांभर झील, सुखाना झील या कामा झील। तो बिहार में स्थित झील कौन सा है फ्रेंड्स? इसका जो सही आंसर आपका ए हो जाएगा, अनुपम झील है जो आपका बिहार में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अनुपम झील, अनुपम झील है जो बिहार की किस जिला में कहाँ है फ्रेंड्स? तो अनुपम झील है जो बिहार के कहाँ, कैमूर में स्थित है। एक और प्रश्न पूछा जाता है कि कांवर झील, ठीक है फ्रेंड्स, कि बिहार का दूसरा प्रमुख झील जो कांवर झील है जो कहाँ है, तो ये बेगूसराय में। याद रखिएगा अनुपम झील है जो कैमूर में स्थित है फ्रेंड्स, आप जबकि आपका कांवर झील है जो बेगूसराय में स्थित है। अगला प्रश्न है बिहार में, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक है? ठीक है फ्रेंड्स, गेस कीजिएगा इसका आंसर क्या होगा। बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक है? ठीक है फ्रेंड्स, तो पहला हो गया ऑप्शन आपका सामने दिया हुआ है पुनपुन, कोसी, सोन, कारो। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका सी हो जाएगा। सोन नदी का जो उद्गम स्थल है जो अमरकंटक में है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सात को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए इस टाइप का एक प्रश्न हमेशा पूछा जाता है कि समुद्र तल के अंदर, समुद्र तल के अंदर समान गहराई वाले क्षेत्रों को दर्शाने वाली रेखा क्या कहलाती है। देखिए प्रश्न को गौर से देखें कि समुद्र तल के अंदर समान गहराई वाले क्षेत्रों को दर्शाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा फ्रेंड्स सी हो जाएगा, आइसोबाथ हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आइसोथर्म और आइसोहाइट और आइसोहोल के बारे में भी देख लेते हैं, सभी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो आपको आइसोबाथ हो गया समुद्र तल के अंदर समान गहराई वाले क्षेत्र को दर्शाने वाले, जबकि आइसोथर्म के अगर बारे में पूछा जाए फ्रेंड्स तो आइसोथर्म हो गया समान ताप वाले स्थान को मिलाने वाली रेखा को आइसोथर्म कहते हैं, ठीक है। और समान वर्षा वाले स्थान को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, तो आइसोहाइट कहते हैं। क्या कहते हैं, आइसोहाइट कहते हैं। चलिए अब आप बच गया फ्रेंड्स आपका सागर एवं महासागरों की लवणता को, ध्यान से दीजिए, ध्यान दीजिएगा कि सागर एवं महासागरों की लवणता को मानचित्र पर प्रदर्शित करने वाली संख्या को आइसोहेलाइन कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए चारों इंपॉर्टेंट है, इससे संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है फ्रेंड्स, इसलिए इसका कॉन्सेप्ट क्लियर रखें। प्रश्न नंबर आठ को देखिए, प्रश्न नंबर आठ है कि विश्व वन्य जीव कोष का प्रतीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि जो विश्व वन्य जीव कोष है उसका प्रतीक क्या है, ध्रुवीय भालू, सफेद भालू, लाल पांडा या चीता। तो प्रश्न नंबर आठ है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, लाल पांडा है जो विश्व वन्य जीव कोष का प्रतीक है। चलिए प्रश्न नंबर नौ को देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ देखिए फ्रेंड्स, जलधारा से भी एक प्रश्न पूछा जाता है, निम्न में से कौन हिंद महासागर की गर्म जलधारा है? तो हिंद महासागर की गर्म जलधारा कौन है, गेस कीजिए, लैब्राडोर, हम्बोल्ट, अगुलहास धारा या क्यो क्यूरोसियो धारा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा नौ का आपका सी हो जाएगा, अगुलहास धारा है जो आपका हिंद महासागर का गर्म जलधारा है। चलिए प्रश्न नंबर देखिए यहाँ पर इसका ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर कर ले फ्रेंड्स। अगर पूछा जाए आपसे कि लैब्राडोर के बारे में, ठीक है फ्रेंड्स, तो लैब्राडोर है जो आपको कैसा धारा है, ठंडी जलधारा, कहाँ का, अटलांटिक महासागर का है। तो लैब्राडोर अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है। उसी तरह से क्यूरोसियो धारा पूछा जाए तो ये प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा है। हम्बोल्ट धारा है जो ये भी प्रशांत महासागर की है और ये कैसी है, ठंडी जलधारा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो सभी इंपॉर्टेंट ये जलधाराएं पूछा जाता है। एक गल्फ स्ट्रीम भी पूछा जाता है फ्रेंड्स, गल्फ स्ट्रीम है जो आपको गर्म जलधारा है। चलिए प्रश्न नंबर दस को देखिए। प्रश्न नंबर दस है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा होकर गुजरती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गेस कीजिए कौन सा महासागर से होकर के अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर और आपका आर्कटिक महासागर। तो आपका प्रश्न नंबर दस का सही आंसर सी हो जाएगा, प्रशांत महासागर से होकर के अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है। ठीक है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहते हैं? तो 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए, प्रश्न नंबर ग्यारह बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से कौन सा सागर है, है सागर के बारे में पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सागर है जिसकी सीमा तीन महाद्वीपों को छूती है? इसका गेस कीजिए सही आंसर क्या होगा। तो आपका इसका सही आंसर आपका हो जाएगा भूमध्य सागर। ठीक है फ्रेंड्स, भूमध्य सागर एक ऐसा सागर है जिसकी सीमा है जो तीन महाद्वीपों से को छूती है। और कौन कौन सा महाद्वीप को छूती है फ्रेंड्स, नोट्स में देखिए आपका लिखा हुआ है कि भूमध्य सागर तीन महाद्वीप को छूती है, यूरोप, एशिया और अफ्रीका को छूती है। प्रश्न नंबर बारह को देखिए, प्रश्न नंबर बारह है जो काफी इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक्स का प्रश्न है फ्रेंड्स, कि विश्व बैंक के, विश्व बैंक, ठीक है, विश्व बैंक के सुलभ ऋण की खिड़की, विश्व बैंक के सुलभ ऋण की खिड़की किस संस्था को कहा जाता है? तो किस संस्था को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपको बी, अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी को विश्व बैंक के सुलभ ऋण की खिड़की के नाम से जाना जाता है या कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नोट्स में देखिए क्या लिखा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, कहीं पे अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी अर्थात आईडीए, देखिए इसको एक और क्या कहा जाता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी है आईडीआई को विश्व बैंक की उदार खिड़की, ठीक है, सॉफ्ट विंड सॉफ्ट विंडो भी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। देखिए इसका दो उपना, उपनाम हो गया, एक तो आपका हो गया कि सुलभ ऋण की खिड़की कहा जाता है किसे, अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी यानी आईडीए को, और क्या कहा जाता है कि आईडीआई को विश्व बैंक की उदार खिड़की यानी सॉफ्ट विंडो भी कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये भी याद रखिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है, तो वाशिंगटन डीसी में। ठीक है फ्रेंड्स, कभी-कभी ये भी प्रश्न पूछा जाता है, तो विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है, तो वाशिंगटन डीसी में है। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष I F M, I M F, sorry, I M F की स्थापना किस सम्मेलन में हुई थी? तो आपका अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस सम्मेलन में, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में। ठीक है, कह रहा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस सम्मेलन में हुई थी? ठीक है फ्रेंड्स, किस सम्मेलन में हुई थी, तो इसका ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में हुई थी। चलिए प्रश्न नंबर चौदह को देखते हैं। प्रश्न नंबर चौदह आपका है, प्रश्न नंबर चौदह है कि यूनिसेफ का मुख्यालय क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, यूनिसेफ और यूनेस्को का मुख्यालय तथा इसका स्थापना के बारे में जरूर याद रखें। ये प्रश्न कभी भी कहीं कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका गेस कीजिए। देखिए यूनिसेफ और यूनेस्को में थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है फ्रेंड्स, इसको कुछ ट्रिक बैठा लें तो यूनिसेफ का मुख्यालय आपका बी हो जाएगा, न्यूयॉर्क हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए न्यू यूनिसेफ, ठीक है, अगर जो सेफ रहना है, सुरक्षित रहना है फ्रेंड्स, तो आपको न्यू, न्यू मतलब न्यूज़ याद रखें फ्रेंड्स, यानी न्यूज़ आपको लेते रहना है। इस तरह से कुछ भी ट्रिक बैठा ले तो जब भी अगर जो सेफ के बारे में आपका जिक्र किया जाए तो आप कहाँ क्या रखेगा कि सेफ यानी न्यूज़, ठीक है, यानी सेफ रहना, हमको सुरक्षित रहना है तो न्यूज़ हमको लेते रहना है, ठीक है। किस तरह से बिठा लिए कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है, तो आपका न्यूयॉर्क में है, ठीक है फ्रेंड्स। अब बच गया आपका यूनेस्को, तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ हो जाएगा, पेरिस। पेरिस कहाँ पड़ता है, फ्रांस में, ठीक है फ्रेंड्स। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आपका कि यूनिस, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है, पेरिस में। अब ये भी याद रखें फ्रेंड्स कि यूनिसेफ की जिसका मुख्यालय है जो आपको न्यूयॉर्क है, उसकी स्थापना कब हुआ था, तो ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को न्यूयॉर्क में हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स, यूनिसेफ की। जबकि आपको यूनेस्को जिसका मुख्यालय पेरिस में है उसका स्थापना सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को लंदन यूनाइटेड किंगडम में हुआ था। दोनों को याद रखें फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है इससे प्रश्न पूछा जाए। तो यूनिसेफ की स्थापना उन्नीस सौ छियालीस और यूनेस्को की स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, गेस कीजिएगा कि भारत में राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत है, ठीक है, कौन सा क्षेत्र के में से पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, तो भारत में जो राष्ट्रीय आय है, ठीक है, भारत में राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत क्या है, तो ए में है प्राथमिक, बी में द्वितीयक क्षेत्र, सी में तृतीयक क्षेत्र या डी में विदेशी क्षेत्र। तो भारत में राष्ट्रीय आय का मुख्य मुख्य स्रोत है आपका हो जाएगा फ्रेंड्स तृतीयक क्षेत्र, ठीक है फ्रेंड्स, तृतीयक क्षेत्र। चलिए इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं फ्रेंड्स, ये भी जरूर याद रखिए। देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र के बारे में यहाँ मैं शॉर्ट में बता दूँ फ्रेंड्स, तीनों को याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न पूछा जा सकता है। देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था को मुख्य रूप से तीन क्षेत्रक में बांटा गया है फ्रेंड्स। पहला क्षेत्रक हो गया प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत क्या आता है, तो कृषि, पशुपालन, मछली पालन, व्यवसाय, ये सब है जो आपका प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत उद्योग, खनिज, व्यवसाय, निर्माण कार्य आता है। जबकि तृतीयक क्षेत्र, ठीक है फ्रेंड्स, देखिए तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। आपको डायरेक्ट इस तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है कि इस भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र कहा जाता है, तो तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र कहा जाता है। इसके अंतर्गत बैंक, बीमा, परिवहन, संचार, व्यापार आदि आते हैं। तो तीनों क्षेत्र को याद रखिए फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्रश्न आपका यहाँ क्या था कि भारत में राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत क्या है, तो तृतीयक क्षेत्र यानी सेवा क्षेत्र, ठीक है फ्रेंड्स, तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। चलिए कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा फ्रेंड्स। तो अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न है, देसी रियासतों के एकीकरण का श्रेय किसे किसको जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, कितना बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है। तो देसी रियासतों के एकीकरण का श्रेय किसको जाता है, तो गेस कीजिए, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, सरदार पटेल। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक फ्रेंड्स, मैं पहले ही बता चुका हूं कि ये मास्टर वीडियो है, इसका एक भी प्रश्न है मिस ना करें फ्रेंड्स, सभी को याद कर लें।
चलिए तो प्रश्न नंबर सोलह का सही आंसर आपका सी हो गया, सरदार पटेल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है फ्रेंड्स, इसे भी याद रखें कि स्वतंत्रता के समय देश में लगभग कितना 550 देसी रियासतें थी, ठीक है फ्रेंड्स, कितना थी? 550 देसी रियासतें थी, जिसके एकीकरण का श्रेय सरदार पटेल को जाता है। इसी कारण से इन्हें भारत का लौह पुरुष कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, भारत का लौह पुरुष सरदार पटेल को कहा जाता है, क्यों कहा जाता है वो भी आज देख लें, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह को देखें कि भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, गेस कीजिएगा कि भारत के संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों एवं प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है। तो इसका सही आंसर गेस कीजिए क्या होगा फ्रेंड्स। ए में तीसरी है, बी में पांचवी, सी में सातवीं और डी में नौवीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका पांचवी अनुसूची हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, देख लेते हैं फ्रेंड्स। इसमें देखिए ऑप्शन में आपको पांचवी तो क्लियर हो गया फ्रेंड्स, तीसरी, सातवीं, नौवीं, ये तीनों को भी देख लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो पांचवी अनुसूची में क्या हो गया था, भारत के संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है, तो पांचवी अनुसूची हो गया फ्रेंड्स। अब देखिए तीसरी अनुसूची, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, सभी को याद कर ले, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए समय कम है और जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है उसको डिस्क्राइब कर रहा हूँ, इसलिए फ्रेंड्स कि कोई भी कौन सा प्रश्न पूछा जाएगा ये किसी को पता नहीं है, ठीक फ्रेंड्स। कोई कोई दोस्त कमेंट करके पूछते हैं सर क्या आप बता रहे हैं जो लड़ जाएगा, तो मैं ये कभी झूठा दिलासा नहीं दे दिलाता हूँ फ्रेंड्स कि हाँ मैं जो बता रहा हूँ हूबहू वही प्रश्न लड़ जाएगा, या तो दस या बीस प्रश्न बताया इसमें से पाँच आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। मैं मेहनत पे भरोसा करता हूँ फ्रेंड्स, कर्म पे भरोसा करता हूँ, और आप लोग को भी मैं बताता बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कवर करके जाएँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए तीसरी अनुसूची है आपका किससे संबंधित है, तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, न्यायाधीश, राज्यपाल इत्यादि का शपथ से संबंधित है, ठीक है फ्रेंड्स। तीसरी अनुसूची में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, न्यायाधीश, राज्यपाल इत्यादि का शपथ से संबंधित है। सातवीं अनुसूची में तो सभी जानते होंगे फ्रेंड्स, सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची से संबंधित है। जबकि नौवीं अनुसूची बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, नौवीं अनुसूची में देखिए भूमि सुधार, जमींदारी उन्मूलन, राज्य द्वारा संपत्ति का अधिग्रहण से संबंधित है। जरूर याद रखिए फ्रेंड्स, नौवीं अनुसूची बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपका हो गया फ्रेंड्स। अगला प्रश्न को देखिए, अगला प्रश्न देखिए क्या है कि भूतपूर्व राजाओं के विशेषाधिकार को किस संविधान संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया। बहुत ही वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, ठीक है। भूतपूर्व राजा को कुछ विशेषाधिकार प्राप्त था, लेकिन कौन सा संविधान संशोधन के द्वारा ये अधिकार उनका समाप्त कर दिया गया। तो इसका सही आंसर होगा क्या होगा फ्रेंड्स, गेस कीजिए। ए में पच्चीस है, बी में छब्बीस, सी में सत्ताईसवां। तो इसका सही आंसर होगा बी हो जाएगा, ठीक है।
यानी छब्बीसवां संविधान संशोधन में यह अधिकार समाप्त कर दिया। छब्बीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। चलिए अगला प्रश्न को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, ये भी देखिए बहुत बार रिपीट हुआ है। प्रश्न है कि अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षण का माध्यम कब बनाया? ठीक है फ्रेंड्स, किस चार्टर एक्ट के तहत हुआ ये? ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। चार्टर एक्ट कितना? 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। तो अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षण का माध्यम कब बनाया? तो 1833। देखिए फ्रेंड्स, पूछा जाता है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम बनाने के लिए सबसे ज़्यादा अनुशंसा किसने किया था? ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से प्रश्न आएगा कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा को लाने के लिए इसकी अनुशंसा किसने किया था, किसने आवाज़ उठाई थी पहले फ्रेंड्स? तो ये लॉर्ड मैकाले था। ठीक है, लॉर्ड मैकाले ने अनुशंसा किया था फ्रेंड्स, और जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक था वो इसको क्या है, स्वीकृत कर लिया था। तो दोनों याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी शिक्षा को, सॉरी, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षण का माध्यम कब बनाया? तो 1833 ईस्वी में बनाया। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए प्रश्न नोट्स में जो लिखा हुआ है वो काफी इंपॉर्टेंट है दोनों, कि चार्टर एक्ट 1833 के आधार पर शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी को बनाया गया। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन लागू कब हुआ था फ्रेंड्स? 1835 ईस्वी में आपको लागू हुआ था। चार्टर एक्ट 1833 के आधार पर शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी को बनाया गया, लागू कब हुआ? 1835 ईस्वी में। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डीपली प्रश्न है, लेकिन ये पूछा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, कि चार्टर एक्ट 1813 के आधार पर ईस्ट इंडिया कंपनी को 1 लाख वार्षिक वार्षिक शिक्षा पर खर्च करने का प्रावधान कराया गया था। आपको प्रश्न फ्रेंड्स इस तरह से पूछा जाएगा कि किस एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को शिक्षा पर 1 लाख रुपया खर्च करने का प्रावधान करवाया गया था? तो चार्टर एक्ट 1833 ईस्वी। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया फ्रेंड्स। तो अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर 20 को देखिए। प्रश्न नंबर 20 को देखिए, सिंपल सा प्रश्न गेस कीजिएगा कि मानव रक्त की प्रकृति होती है। तो जो मानव रक्त है उसकी प्रकृति कैसी होती है? अम्लीय होती है, क्षारीय होती है, या अम्लीय तथा क्षारीय होती है, या उदासीन होती है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इस तरह का भी प्रश्न पूछा जाता है, ये भी पूछा हुआ प्रश्न है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, मानव रक्त की जो प्रकृति होती है आपका क्षारीय होती है। ठीक है, अब चलिए रक्त का पीएच मान कितना होता है फ्रेंड्स वो भी जान ले। तो रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। ठीक है फ्रेंड्स, कहीं कहीं पे 7.5 देता है, कहीं कहीं पे 7.4 देता है। ठीक है, तो रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए कोई भी विलयन है उसको हम किस तरह से कि, किस किस यंत्र के द्वारा, किस उपकरण के द्वारा मापते हैं, किस स्केल के द्वारा मापते हैं कि वो अम्लीय है या क्षारीय है, तो उसको क्या कहते हैं? पीएच स्केल कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ मिस्टेक हुआ है। तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि पीएच स्केल का खोज किसने किया था, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पीएच स्केल का खोज किसने किया था? तो सॉरेनसन ने किया था। ठीक है, किसने किया था? सॉरेनसन ने किया था। रक्त का पीएच मान कितना था? 7.4। चलिए प्रश्न नंबर 21 को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सिंपल है फ्रेंड्स, याद गेस कीजिए इसका आंसर आप लोग को पता है या नहीं। पेट्रोलियम पाया जाता है कौन सा चट्टान में पेट्रोलियम पाया जाता है? इसका गेस कीजिए आंसर, इसका सही आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, अवसादी शैलों में पेट्रोलियम पाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, एक प्रश्न और इससे पूछा जाता है कि जीवाश्म किस में पाया जाता है। ठीक है, जीव जंतुओं का अवशेष या जीवाश्म कौन सा चट्टान में पाया जाता है फ्रेंड्स, तो ये भी अवसादी में पाया जाता है। ठीक है, तो पेट्रोलियम पाया जाता है, अवसादी शैलों में पेट्रोलियम पाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न है आपके सामने, रासायनिक तौर पर जल क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है केमिस्ट्री का फ्रेंड्स, ये भी पूछा हुआ प्रश्न है। ठीक है, रासायनिक तौर पर जल क्या है, गेस कीजिए क्या होगा। ठीक है, रासायनिक तौर पर जल क्या है, ए में है एक हाइड्रोक्साइड है फ्रेंड्स, एक ऑक्साइड है, सॉरी ए में है एक हाइड्राइड है, हाइड्राइड है, बी में एक ऑक्साइड है, सी में एक हाइड्रोक्साइड है और डी में क्या है, एक पेरोक्साइड है। तो देखिए रासायनिक तौर पर आपका जो जल है फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका एक ऑक्साइड है। क्या है, एक ऑक्साइड है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। रासायनिक तौर पर जल क्या है, तो एक ऑक्साइड है। चलिए प्रश्न नंबर तेईस को देखिए। प्रश्न नंबर तेईस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का प्रश्न पूछा जा रहा है। अपवर्जन शब्द किस वैज्ञानिक द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत से संबद्ध है। ठीक है, अपवर्जन शब्द, तो इसका जो सही आंसर है गेस कीजिए क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा पाउली हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अपवर्जन शब्द किस वैज्ञानिक द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत से संबंध है, तो पाउली से है। ठीक है, अब देख लेते हैं अपवर्जन क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बारे में जो सिद्धांत के बारे में देख लेते हैं। देखिए पाउली के सिद्धांत, ठीक है, पाउली के सिद्धांत के अनुसार किसी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्या समान नहीं होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। तो आप समझ गए होंगे कि जो ये आपका अपवर्जन, अपवर्जन का सिद्धांत है फ्रेंड्स वो किससे संबंधित है, उसी के सिद्धांत के अनुसार, ठीक है, पाउली के जो अपवर्जन सिद्धांत है उसके अनुसार किसी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्या समान नहीं होती है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि शर्करा के शोधन में प्रयुक्त विरंजक निम्नलिखित में से कौन है। तो शर्करा का जब शोधन होता है तो विरंजक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है, तो प्रश्न नंबर 24 का सही आंसर गेस कीजिए, इसका ए हो जाएगा, बोन ब्लैक का प्रयोग किया जाता है। चलिए प्रश्न नंबर अब 25 को देख लेते हैं, सॉरी प्रश्न नंबर 25 भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, गेस कीजिएगा। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलिएगा। चलिए प्रश्न नंबर 25 को देखिए। प्रश्न नंबर 25 आपके सामने है कि बिटुमेनी कोयला, ठीक है, बिटुमिनी कोयला से कोक का उत्पादन निम्नलिखित में से किस प्रक्रम से होता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गेस कीजिए, भंजन से, संश्लेषण से, प्रतिस्थापन से या भंजक आसवन से। तो ठीक है फ्रेंड्स, बिटुमिनी कोयला से कोक का उत्पादन निम्नलिखित में से किस प्रक्रम से किया जाता है, तो प्रश्न नंबर 25 का सही आंसर आपका डी हो जाएगा, भंजक आसवन से। ठीक है, देखिए इस टाइप का प्रश्न पूछा जा सकता है, याद रखें फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न है कि 1917 में चंपारण सॉरी 1917 में चंपारण गांधी जी के किसके अनुरोध पर गए थे? ठीक है फ्रेंड्स, जैसा कि सभी जानते हैं कि महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से कब लौटे थे, तो अब उन्नीस सौ आपको पंद्रह ईस्वी में लौटे थे, ये भी आप जरूर याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब महात्मा गांधी जो सबसे पहले अपना चंपा सत्याग्रह का प्रयोग विदेश में साउथ अफ्रीका से शुरू किए थे। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन प्रश्न पूछ यहाँ पर है, देखिए गांधी जी का सम, जो प्रथम सत्याग्रह भारत में चला था उससे संबंधित है। ठीक है, तो कह रहा है यहाँ फ्रेंड्स, देख लेते हैं, थोड़ा डिटेल देख लेते हैं कि उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण गांधी जी किसके अनुरोध पर गए थे। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, तो उन्नीस सौ पंद्रह में साउथ अफ्रीका से भारत आ गए थे और अपना पहला सत्याग्रह का प्रयोग वो साउथ अफ्रीका में ही किए थे। तो इसका सही आंसर क्या होगा गेस कीजिए, उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण गांधी जी के किसके अनुरोध पर गए थे, तो इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा, राजकुमार शुक्ल। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्या थे, किसान थे। ठीक है, और ये किसान थे और चंपारण में ये जो तिनकठिया पद्धति थी नील की खेती, इससे बहुत ही ज़्यादा परेशान थे क्योंकि वहाँ किसानों का शोषण हो रहा था। तो इन्होंने राम, राम राजकुमार शुक्ल ने ही महात्मा गांधी को निमंत्रण कर करके अपने समस्याओं से अवगत कराए थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में महात्मा गांधी आपको राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर ही वहाँ चंपारण गए थे फ्रेंड्स। और क्या है, जो तीन कठिया पद्धति था फ्रेंड्स, जो नील की खेती, उसको क्या किया, उसके प्रति उसके प्रति चंपारण से क्या किया थे, अपना पहला सत्याग्रह का प्रयोग किया था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर सत्ताईस को देखिए। प्रश्न नंबर सत्ताईस है, निम्नलिखित में से काला कानून किसे कहा जाता है? ठीक है फ्रेंड्स, काला कानून किससे कहा जाता है, तो गेस कीजिए, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा रॉलेट एक्ट के। ठीक है, रॉलेट एक्ट को काला कानून कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, देख लेते हैं इसके बारे में। जो रॉलेट एक्ट उन्हें एक काला कानून था, पारित कब हुआ था फ्रेंड्स, पूछा जाता है कि जो काला कानून था तो रॉलेट एक्ट जो हुआ था कब पारित हुआ था, तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पारित हुआ था। ये जो रॉलेट एक्ट था, जो काला कानून था फ्रेंड्स, इसमें इसी का नारा था फ्रेंड्स, इसको कहा जाता था नो वकील नो अपील नो दलील। ठीक है फ्रेंड्स, तो रॉलेट एक्ट याद रखिए, उन्नीस सौ उन्नीस कि जो बना था कानून उसे क्या कहा जाता था, काला कानून कहा जाता था। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि रबर के वल्केनाइजेशन की प्रक्रिया का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया था? ये भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि रबर के जो वल्केनाइजेशन की प्रक्रिया होता है इसका आविष्कार किसने किया था? तो इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा, चार्ल्स गुडईयर ने किया था। किसने? चार्ल्स गुडईयर ने। याद रखिएगा फ्रेंड्स, रबर के वल्केनाइजेशन की प्रक्रिया का आविष्कार किसने किया था? तो चार्ल्स गुडईयर ने किया था। कौन? चार्ल्स गुडईयर ने किया था। चलिए प्रश्न नंबर उनतीस को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मेरे ख्याल से सब जानते होंगे। ए पैसेज टू इंडिया के लेखक कौन है? कौन होगा इसका सही आंसर? तो इसका हो जाएगा ई एम फॉस्टर। ठीक है, a passage to India E M Forster. प्रश्न नंबर तीस को देखिए, प्रश्न नंबर तीस है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मार्टिन लूथर किंग किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए जाने जाते हैं? तो किस कौन सा आंदोलन के लिए जाने जाते हैं? तो इसका हो जाएगा आपका रंग भेद के विरुद्ध। ठीक है फ्रेंड्स, ये महात्मा गांधी के, के समर्थक थे फ्रेंड्स। ठीक है, महात्मा गांधी से प्रभावित थे मार्टिन लूथर किंग। ठीक है, तो प्रश्न यहाँ आपका पूछा जा रहा है कि मार्टिन लूथर किंग किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए जाने जाते हैं? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा रंगभेद के विरुद्ध। चलिए प्रश्न नंबर 31 को देखते हैं, जो इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है। इसका जवाब हमें आप कमेंट करके बताइएगा। योजना का विषय किस सूची में आता है? ठीक है फ्रेंड्स, जो योजना का विषय है वह किस सूची में आता है? संघ सूची में आता है, राज्य सूची में आता है, संघ एवं राज्य सूची दोनों में आता है, या आपका समवर्ती सूची में आता है? तो इसका जवाब हमें कमेंट करके बताइएगा। ठीक फ्रेंड्स, और इसका अगर पीडीएफ पढ़ना चाहते हैं फ्रेंड्स तो कुछ देर बाद में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं वेबसाइट का लिंक डाल दूंगा फ्रेंड्स, उस पर जाकर करके आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।